The code on wages, जिसको हम हिंदी में कह सकते हैं मजदूरी संहिता 2019। 8 अगस्त 2019 को इसको राष्ट्रपति की तरफ से एसेंट मिल गया, जिसके बाद ये एक कानून बन चुका है। लेकिन किसी भी कानून को फोर्स होने के लिए ज़रूरी होता है कि उसका कोई notification निकाला जाए जिसके थ्रू उसको इन्फोर्स किया जाए, जो कि अभी तक नहीं आया है। अगर आपको याद होगा तो 10 जुलाई सन 2020 यानी कि पिछले महीने गवर्नमेंट ने इसके कुछ रूल्स बनाए। ड्राफ्ट रूल्स को पब्लिक ऑब्जेक्शंस के लिए, उनके ओपिनियंस के लिए पब्लिश कर दिया है। इसके ऊपर जो भी पब्लिक के ओपिनियंस होंगे, इंडस्ट्री के इंडस्ट्री के ओपिनियंस होंगे, उसके आने के बाद में अगर सब कुछ सही रहता है तो उन चेंजेस को, उन ऑब्जेक्शंस को इनकॉर्पोरेट करके एक रूल बना दिया जाएगा और उसके बाद इस एक्ट के थ्रू एक notification निकाला जाएगा Section-1 सब सेक्शन 3 के अंदर में, जिसके बाद ये कानून इन्फोर्स हो जाएगा और ये एक नया कानून बन जाएगा। अब इस नया कानून बनने के साथ ही एक क्वेश्चन लोगों का आ रहा है, वो ये है कि जो चार कानून हटा करके एक कोड में समाहित किए गए हैं, एक कंबाइन किए गए हैं चार कानूनों को, वो चार कानून कौन-कौन से थे? वो चार कानून थे आपके the payment of wages act, minimum wages act, bonus act and equal remuneration act. चार कानूनों को एक बना करके, एक में समाहित करके एक कोड बना दिया। इन चारों कानूनों के एक हो जाने के बाद क्या कंप्लायंस करनी होगी एम्प्लॉयर को और उसका एम्प्लॉयज़ के ऊपर क्या इम्पैक्ट पड़ने वाला है, उसके बारे में आज हम बात करेंगे। तो दोस्तों स्वागत है आपका मेरी चैनल thinkhrm पर। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो कंप्लायंस और उसके इम्पैक्ट को बताने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि की फीचर्स क्या हैं इस कोड के। पहला फीचर तो उसका यह है कि जो चौबीस हज़ार रुपये की Payment of Wages में लिमिट हुआ करती थी उसको रिमूव कर दिया गया है। यानी कि अब वेजेस से लेना देना कोई नहीं है, क्योंकि पहले 24,000 अगर आपकी सैलरी है तो ही आप Payment of Wages में कवर होते थे, उसके अंदर आपको प्रोटेक्शन मिलता था। लेकिन अब इस सीलिंग को हटा दिया गया है, यानी कि आप सैलरी कितनी भी हो लेकिन आप इस कोड में कवर रहेंगे। दूसरा जो इसका की फीचर है वो यह है कि चाहे आपकी कंपनी में एक ही एम्प्लॉय क्यों ना काम करता हो, फिर भी आपकी कंपनी इस कोड के अंतर्गत कवर होगी। तीसरा इसके अंदर जो की फीचर है वो यह है, ख़ासतौर पर ये उन लोगों के लिए है जो कि कंपनी छोड़ के जाते हैं, क्योंकि देखिए अगर टर्मिनेशन होता है किसी एम्प्लॉय का तो, तो कानून है कि विद इन 2 डेज़ आपको पेमेंट करनी होती है, लेकिन ऐसी कोई क्लियर गाइडलाइन उन केसेस के लिए नहीं थी जो कि वॉलंटरी बेस पर या स्वैच्छिक तौर पे कंपनी छोड़ के जाते हैं। ऐसे केसेस में जो उनका फुल फाइनल सेटलमेंट होता है वो दो-दो महीने तीन-तीन महीने तक डिले हो जाया करता था। इस सिचुएशन से बचने के लिए या इस सिचुएशन को ख़त्म करने के लिए हम कह सकते हैं गवर्नमेंट ने इसमें प्रावधान डाला है कि ऐसे केसेस में भी 2 दिन के अंदर पेमेंट आपको करनी होगी। अगला जो इसका की पॉइंट है वो ये है कि डेफिनेशन ऑफ वेज को बहुत ही क्लियर कर दिया गया है। तो इसमें ज़्यादा डिटेल में मैं नहीं घुसूँगा, बट मैं आपको मोटा मोटी बता देता हूँ कि अब एक सिंपल फंडा रखा गया है कि अगर आपकी सैलरी कि 50 परसेंट से ज़्यादा अलाउंसेस हैं आपके तो जो 50 परसेंट का एक्सेस होगा उसको भी वेजेस कंसिडर किया जाएगा। देखिए जनरली होता है क्या है, वेजेस का मतलब होता है आपका बेसिक सैलरी डीए, राइट। तो एम्प्लॉयर क्या करते हैं कि बेसिक सैलरी बहुत कम रखते हैं, लेट्स से तीस percent of total gross salary का रख दिया उन्होंने और उसके बाद सारे आपके अदर अलाउंसेस बना दिए जो कि वेजेस में कंसिडर नहीं होते बहुत जगहों पे। जैसे कि अगर हम ग्रेचुटी एक्ट की ही बात कर लें तो वो सिर्फ बेसिक के बारे में बात करती है और बेसिक के ऊपर ही सारी कैलकुलेशंस होती हैं। ऐसे में एम्प्लॉयर को नुकसान होता है। तो इस चीज़ से बचने के लिए गवर्नमेंट ने कहा है कि सैलरी आप जो कुछ भी देंगे, अगर आप बेसिक सैलरी के 50 परसेंट से ज़्यादा कंपोनेंट्स को एज ए स्पेशल अलाउंसेस या अदर अलाउंसेस रखते हो तो उनको भी हम एज ए वेजेस कंसिडर करेंगे। ये बहुत ही अच्छा कदम है। इसके बाद जो एक इसका की पॉइंट है वो यह है कि इसमें नेशनल फ्लोर वेजेस की बात की गई है। हालांकि जो बात होनी थी इस कोर्ट में वो होनी थी नेशनल Minimum Wages की, जो कि नीति आयोग ने सजेस्ट भी किया था गवर्नमेंट को कि करीब तीन सौ पचहत्तर तीन सौ अस्सी रुपये पर डे के हिसाब से एक नेशनल Minimum Wages होना चाहिए। वो चीज़ स्टैंड नहीं हो पाई थी इंडस्ट्रीज के सामने। उन्होंने सीधे से सिरे से खारिज कर दिया था उसको कि बहुत ज़्यादा हो जाएगा और अलग-अलग टेरिटरी में इंडिया के वेजेस, Minimum Wages अलग-अलग होने चाहिए, क्योंकि जो वेजेस दिल्ली में मिलते हैं, जो लाइफ स्टैंडर्ड दिल्ली का है वो यूपी के किसी गांव का नहीं होगा, बिहार के किसी गांव का नहीं होगा, तो वेजेस वहाँ कम होने चाहिए और दिल्ली में वेजेस ज़्यादा होने चाहिए। पूरे कंट्री लेवल पे आप एक फिक्स Minimum Wages सेट नहीं कर सकते हैं। उसके बाद में जब नीति आयोग दोबारा से अपने ये रिकमेंडेशन लेके आया तो उसने कहा कि एक सौ पचहत्तर चौहत्तर रुपये तो होना ही चाहिए मिनिमम, जिसको एक फ्लोर वेजेस का नाम दिया गया है। यानी कि पूरे इंडिया में इस अमाउंट से कम पैसा आप नहीं दे सकते, इससे ज़्यादा आप कितना भी दे दें वो स्टेट गवर्नमेंट्स के पास में उनका राइट्स रहेगा। हालांकि ऐसे कोई ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ने वाला है नहीं, बट एक कह सकते हैं कि गिग इकोनॉमी के इकोनॉमी के जो वर्कर्स हैं उनको इससे फ़ायदा होगा। और अगर हम बोनस की बात करते हैं तो बोनस के केस में जो एक सीलिंग होती है मैक्सिमम पेमेंट सात हज़ार रुपये की या Minimum Wages की या इक्कीस हज़ार रुपये की जो सीलिंग है उसको अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट आप चेंज कर सकेगी। यानी कि हो सकता है कि स्टेट गवर्नमेंट्स को भी ये अथॉरिटी मिल जाए कि वो इस सीलिंग को अपने स्टेट के अकॉर्डिंग चेंज कर सकें। तो ये थे इसके की Features. अब बात करते हैं कि इन चेंजेस का, इस कोड का एग्जिस्टिंग कंप्लायंसेस के ऊपर क्या अंतर पड़ने वाला है। अब बात करते हैं हम Register की और रिकॉर्ड्स की। तो अगर Register की बात करते हैं तो अभी करंट में क्या है कि करीब 10 रजिस्टर्स एंड रिकॉर्ड्स में बनाने होते हैं इन चार एक्ट में, जो कि चार एक्ट्स में समाहित कर दी गई हैं। तो Minimum Wages एक्ट में करीब चार बनाने होते हैं हमको, Payment of Wages एक्ट में करीब दो बनाने होते हैं, इक्वल रेम्यूनरेशन एक्ट में एक बनाना होता है और पेमेंट ऑफ बोनस एक्ट में करीब तीन रजिस्टर्स हमको बनाने होते हैं। लेकिन इस कोड के आने के बाद से सिर्फ दो रजिस्टर्स मेंटेन करने होंगे। पहला होगा आपका register of employee form number four दूसरा आपका होगा register wages over time fines deduction for damages and loss form number one, यानी कि 10 अलग अलग रजिस्टर एंड रिकॉर्ड्स को चेंज करके सिर्फ दो में कन्वर्ट कर दिया। रिटर्न्स की बात करें तो चार रिटर्न्स जाया करती हैं अभी, हर एक्ट में एक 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 रिटर्न जाती है, जो कि अब सिर्फ एक कंबाइंड रिटर्न जाएगी। और अगर हम पेनल प्रोविजंस की बात करते हैं तो एग्जिस्टिंग जो सिस्टम है उसमें आपका पाँच सौ रुपये से लेकर के बीस हज़ार रुपये तक की फ़ाइन का प्रावधान है। और इम्प्रिजनमेंट की बात करते हैं तो छः महीने से लेकर के एक साल तक के इम्प्रिजनमेंट का प्रावधान है, जो कि कोड में क्या होगा कि जो मॉनेटरी टर्म्स में फ़ाइन है उसको बढ़ा दिया है, वो कर दिया गया है आपका एक लाख रुपए तक, और जो इम्प्रिजनमेंट है उसको कम कर दिया गया है, वो कर दिया गया है तीन महीने तक के लिए। तो ओवरऑल अगर हम देखें तो ये एक विन विन सिचुएशन है एम्प्लॉय के लिए भी, एम्प्लॉयर के लिए भी। क्योंकि देखिए मैंने देखा था कि बहुत सारे लोग कमेंट कर रहे थे, या उनका अपना ओपिनियन हो सकता है, बट मेरे ओपिनियन में एक तरफ देखिए गवर्नमेंट ने Payment of Wages की सीलिंग को हटा दिया है जो चौबीस हज़ार हुआ करती थी, यानी कि उससे ज़्यादा सैलरी वाले लोग भी इसमें कवर हो जाएंगे। इसमें एम्प्लॉयर को भी एक फ़ायदा दिया है कि एम्प्लॉय की डेफिनेशन को, वेजेस की डेफिनेशन को बहुत क्लियर कर दिया गया है। इससे क्या होगा कि एम्प्लॉयर को कन्फ्यूजन नहीं होगी कंप्लायंस करने में। और दूसरी तरफ अगर हम देखें जो पचास परसेंट वाला क्लॉज डाला है इन्होंने कि पचास परसेंट से ऊपर अगर अलाउंसेस हैं तो उसको वेजेस माना जाएगा, इसमें एम्प्लॉय का फ़ायदा होने वाला है क्योंकि उसकी ग्रेचुटी बढ़ जाएगी आगे चल के, और भी बहुत सारे बेनिफिट्स हैं जो उसके अपने आप ही बढ़ जाएंगे जब वेजेस बढ़ जाएगा। तो अगर हम ओवरऑल देखें तो ये एक्चुअल में बहुत ही पॉजिटिव स्टेप है गवर्नमेंट की तरफ से। इसमें मुझे मेरे हिसाब से कोई प्रॉब्लम नहीं दिखाई देती है, बस इसका इम्प्लीमेंटेशन सही तरीके से हो, इन्फोर्समेंट सही तरीके से रहे, और जो लेबर अथॉरिटीज़ है वो rather being a inspector facilitator बन जाएं तो ज़्यादा बेनिफिशियल हो सकती हैं चीज़ें, इससे ज़्यादा बेनिफिट हमें मिल सकता है। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसे अच्छे वीडियो देखने के लिए। Thank you very much, thanks for watching.